Hello everyone, welcome back to my new YouTube video. तो आज हम water hardness पे एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, ठीक है। आ, ये इसका सिक्स पार्ट है। जिन्होंने इसके स्टार्टिंग के फिफ्थ पार्ट्स नहीं देखे, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक दे दूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले जाके वो पहले फाइव वीडियोस देखिए, उसके बाद ही ये वीडियो पे आइएगा, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं water hardness numerical series. आज का हमारा क्वेश्चन है calculate hardness of water in terms of calcium carbonate given calcium bicarbonate is equal to 0.81 gram, magnesium bicarbonate is equal to 0.7 gram और हमें सॉल्यूशन का वॉल्यूम दे रखा है जो कि है 100 मिलीलीटर, ठीक है। जैसे कि हमें पता है कैल्शियम कार्बोनेट इक्विवेलेंट्स कैसे निकालते हैं, amount of substance causing hardness, ठीक है, उस सब्सटेंस का अमाउंट जो कि hardness पैदा कर रहा है पानी में, multiply by equivalent weight of calcium carbonate divided by equivalent weight of hardness causing substance, ठीक है, जो सब्सटेंस hardness पैदा कर रहा है पानी में उसका इक्विवेलेंट वेट, ठीक है। तो ध्यान से देखिए हमें क्वेश्चन में कौन कौन से सॉल्ट्स दे रखे हैं, ठीक है, ध्यान से देखते हैं। हमें दे रखा है गिवन कैल्शियम बाइकार्बोनेट दे रखा है हमें और उसका अमाउंट हमें दे रखा है 0.81 ग्राम, ठीक है, और दूसरा सॉल्ट हमें दे रखा है मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट, ठीक है सर, और इसका अमाउंट कितना दे रखा है 0.73 ग्राम, ठीक है। अब ये तो हमें इसका अमाउंट दे रखा है, ठीक है। अब देखो हमें वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना दे रखा है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दे रखा है is equal to 100 millilitre, ठीक है। अब आप ध्यान से देखोगे तो हमारे पास कौन कौन से सॉल्ट्स हैं, हमारे पास है bicarbonate of calcium and bicarbonate of magnesium. क्या मुझे कोई बता सकता है इन दोनों से हमें कौन सी hardness मिलती है, temporary या permanent hardness? यस, हम इन दोनों से हमें जो hardness मिलती है उसका नाम होता है temporary hardness, ठीक है। अब permanent hardness किसकी वजह से मिलती है, chlorides and sulphates of magnesium and calcium, तो इससे हमें मिली temporary hardness, ठीक है। अब यहां पे यूनिट देखो, हमें इसका अमाउंट दे रखा है ग्राम में और हमें वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दे रखा है मिलीलीटर में। अगर आपने Units of Hardness वाला टॉपिक ध्यान से देखा होगा तो मैंने बताया था उसमें hardness की यूनिट क्या होती है, मिलीग्राम पर लीटर ppm. पर यहां पे तो ऐसी कोई यूनिट दे नहीं रखी, ठीक है, हमें ग्राम में दे रखा है और यहां मिलीलीटर में, तो हम इसको मिलीग्राम पर लीटर में कैसे कन्वर्ट करेंगे? Hardness का यूनिट का हमें बहुत ध्यान रखना होगा, ठीक है। यूनिट कई बार गलती की वजह से पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो आइए इसको पहले यूनिट को स्टैंडर्ड यूनिट्स में कन्वर्ट करते हैं जो कि होता है मिलीग्राम पर लीटर।
सबसे पहले हमें इसको कैल्शियम बाइकार्बोनेट का मैं सॉल्व करता हूं, ठीक है। कैल्शियम बाइकार्बोनेट का जो अमाउंट दे रखा है वो है हमारे पास 0.81 ग्राम, ठीक है। इस 0.18 ग्राम को अगर मैं सॉल्यूशन के वॉल्यूम से डिवाइड कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, देखो 100 मिलीलीटर, ठीक है, यानी कि 0.81 डिवाइडेड बाय 100, और यूनिट क्या है मेरे पास, ग्राम पर मिलीलीटर। लेकिन स्टैंडर्ड यूनिट क्या होती है, मिलीग्राम पर लीटर। इसका मतलब मुझे ग्राम को मिलीग्राम में कन्वर्ट करना पड़ेगा और मिलीलीटर को लीटर में। तो जैसे कि हमें पता है 1 gram is equal to 1000 milligram और whereas 1 litre is equal to 1000 millilitre, ठीक है। तो आइए इसको कन्वर्ट करते हैं, 0.81 डिवाइडेड बाय 100, ठीक है। ग्राम को मिलीग्राम में कन्वर्ट किया तो मल्टीप्लाई बाय 1000, ठीक है, और मिलीलीटर को लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड बाय 1000, ठीक है। इसको आप जब सॉल्व करोगे तो 0.81 into thousand into thousand divided by 100, यहां से ये 100, आंसर आया 8100 मिलीग्राम पर लीटर, ठीक है। इसी तरीके से आप जब मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट का सॉल्व करोगे तो मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट का जो हमें फाइनल अमाउंट मिलेगा, ठीक है, यूनिट कन्वर्ट करने के बाद वो आपको मिलेगा 7300 मिलीग्राम पर लीटर। उसको भी इसी प्रोसेस में सॉल्व करेंगे आप, ठीक है, उसमें सिर्फ यूनिट कन्वर्जन है, ठीक है। तो आइए हम निकालते हैं calcium carbonate equivalent of calcium bicarbonate. सबसे पहले कैल्शियम बाइकार्बोनेट का निकालते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट इक्विवेलेंट मैं बस एक का निकालूंगा, फिर दूसरे का आप निकालेंगे, ठीक है। यह है कैल्शियम बाइकार्बोनेट। फॉर्मूले में क्या दे रखा है, amount of substance causing hardness. Amount कितना है, अभी हमने यूनिट कन्वर्ट करने के बाद इसका अमाउंट निकाला 8100 milligram per litre. Multiply by equivalent weight of calcium carbonate. Previous video में हमने सॉल्व करना सीखा था, मैं यहां पे डायरेक्टली लिखूंगा 50, ठीक है। उसके बाद divided by equivalent weight of hardness causing substance. Equivalent weight कैसे निकालते हैं, equivalent weight Is equal to molecular weight divided by charge on metal ion. ठीक है, इक्विवेलेंट वेट हम यहाँ पे किसका निकाल रहे हैं? कैल्शियम बाइकार्बोनेट का। ठीक है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट का मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा? 40 प्लस हाइड्रोजन का 1, कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16 इंटू 3 48, मल्टीप्लाई बाय 2, चार्ज कितना है डिवाइडेड बाय 2, 40, ये कितना आएगा 61, यानी कि 122 डिवाइडेड बाय 2, 162 डिवाइडेड बाय 2, ये आया 81। Equivalent weight of calcium bicarbonate हम यहां पुट करेंगे 81। ठीक है, अब आंसर देखो क्या आएगा, 81 से 81 गया और यहां पे हमें क्या मिला 5000 मिलीग्राम पर लीटर। आए नहीं आए? उसी तरीके से अब देखो calcium carbonate equivalent of magnesium bicarbonate का निकालोगे। ठीक है, मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट का सेम फॉर्मूला यूज होगा। Amount of substance causing hardness, उसका अमाउंट क्या था यूनिट कन्वर्जन के बाद 7300 milligram per litre, multiply by equivalent weight of calcium carbonate जो कि आता है 50 divided by equivalent weight of hardness causing substance. यहां पे सब्सटेंस कौन सा है? मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट। इसका इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालोगे? सिमिलर फॉर्मूला बताया, molecular weight divided by charge, तो इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना निकलेगा? देखो मैग्नीशियम का 24, बाइकार्बोनेट का फिर से मैं डायरेक्टली लिख देता हूं 122, तो यहां पे क्या आया 146 डिवाइडेड बाय 2, ये आया इसका इक्विवेलेंट वेट। यहां पे पुट कर दो, ठीक है, कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 5000 मिलीग्राम पर लीटर। ठीक है, अब ये तो हमारे इंडिविजुअली हमने जो निकाले कैल्शियम बाइकार्बोनेट का और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट का CaCO3 equivalent, हम दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगी total hardness in terms of temporary hardness. तो हमारे पास CaC calcium bicarbonate plus magnesium bicarbonate will give us the temporary hardness. ठीक है, ये है 5000 milligram per litre plus 5000 milligram per litre, जो कि हमारा आएगा 10,000 मिलीग्राम पर लीटर और इसको मैं अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखूं तो ten to power four milligram per litre. ठीक है, अब इसी में ही अगर आपको किसी और यूनिट में आंसर पूछा होता तो कैसे होते, ten to power four milligram per litre को मैं क्या मैं ten to power four ppm भी लिख सकता हूं, क्योंकि one milligram is one milligram per litre is equal to one ppm. क्या मैं इसको ten to power four into point one degree French लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। और अगला देखो, अगर मुझे इसे degree Clarke में निकालना होगा तो ten to power four into point zero seven degree Clarke. ठीक है, तो हमने इसमें सारे आंसर सारी यूनिट्स में निकाल के देख लिए। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। If you do like my this video, please do subscribe to my channel. See you in the next video.